भारत व न्यूजी लेंड के वीच खेली जा रहे तीन वंडे मैचों की स्रीज के आखरी मुकाबले से बाहर हो सकते हैं हार्दिक पांडिया मौम्मस समी कुली पियादो की हो सकती है छुट्टी नई प्लेइंग लेविन घोसित अब होगा न्यूजी लेंड का सूपड़ा सा करें बेल आइकन प्रेस करें ऑल पे सेट करें दोस्तों आपको बता दे भारती टीम ने न्यूजी लेंड के खिलाब तीन वंडे मैचों की स्रीज के पहले दो मुकाबले जीत कर सिरीज अपने नाम कर लिए तो वहीं अब टीम इंडिया 24 जनवरी को इंदोर में होने वाला का तीसरा वंडे मैच खेलने उतरेगी तो वहीं पर रोही सर्मा की अगवाई वाली भारती टीम की नजरे क्लीन सुइप करने पर होंगी इससे पहले टीम ने सिलंका के खिला भी तीन सूरने से क्लीन सुइप किया था लेकिन अगर वर्क लोड मैनेजमेंट की बात करें तो खिलाडियों के फिटनेस को ध्यान में रखते हुए तीसरे वंडे मैच में टीम इंडिया कुछ बहुत बड़े बदलाव कर सकती है इसके संकेत कप्तान रोही सर्मा ने रायपूर वंडे जीतने के बाद प्रजेंटेंशन सेर्मनी में दे दिये थे आपको बता दे कप्तान रोही सर्मा ने कहा था कि आस्ट्रेलिया के खिलाफ आगामी टेस्ट स्रीज को ध्यान में रखते हुए वो मुहमद समी और मुहमद सिराज के वर्क लोड मैनेजमेंट को ध्यान में रखे हुए हैं उन्होंने यह भी कहा था कि नहीं पता है कि इन दोर वनडे में क्या रण गौर तलब है कि मौमद समी और मौमद सिराज ने लगातार पांच वंडे मैच 10 जनवरी से 21 जनवरी तक खेले हैं ऐसे में 24 जनवरी को कप्तान रोही सर्मा टीम में बड़े बदलाओ कर सकते हैं गौर तलब है कि मौमद सिराज और मौमद समी के अलावा हर्दिक पांडिया का फिट रहना भी टीम इंडिया के लिए बेहत जरूरी है इस इस्तिती में कप्तान रोही सर्मा हर्दिक पांडिया की जगे तीसरे वंडे में सहबाज अहमद को मौका दे सकते हैं और वही मौमद समी या सिराज में से किसी एक को आराम दे कर उम्रान मलिक को मौका दिया जा सकता है ऐसे मैं बात करें तो मौमद समी को आराम देने की ज़्यादा चांस है क्योंकि वो उम्र दराज खिलाडी है जबकि मौम्मद सिराज एक अभी युवा खिलाडी है तो वो तीसरे वंडे में पैस बैटरी को लीड करते दिख सकते हैं तो वही पर इंदोर वंडे मैच की प्लेंग लेविन की बात करें तो कुछ इस तरह हो सकती है तो आपको वीडियो कैसी लगे है मैं कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें